हेलो दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताजा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूँ लेकर Aaj Ka Akhbar. सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 18 अक्टूबर 2022 और दिन है मंगलवार। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे, पीएम मोदी ने किसान सम्मान निधि योजना की बारहवीं किस्त की जारी। दिवाली से पहले चीनी झालरों को मेड इन इंडिया झालर दे रहे हैं बड़ी चुनौती। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले वार्म अप मैच में इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को छह रन से हराया। हिजाब प्रोटेस्ट के समर्थन में उर्वशी रौतेला ने कटवाए अपने बाल और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नज़र। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। चेहरे पर मुस्कान ज़रूरी है, इससे मूड को अच्छा करने में मदद मिलती है, चिंता और अवसाद कम होता है। जब आप निराश महसूस कर रहे हों तो चेहरे पर हल्की सी मुस्कान भी सकारात्मक विचारों का संचार कर सकती है। दरअसल मुस्कुराने का शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य से सीधा संबंध है। हाल ही में हुए शोध में सामने आया कि मुस्कुराने से आत्मविश्वास बढ़ता है, लोग आकर्षक दिखाई देते हैं। मुस्कान दिमाग के उस हिस्से को ट्रिगर करती है जो आपकी भावनाओं को नियंत्रित करता है। ऐसा माना जाता है कि दुनिया में औसत 30 प्रतिशत से ज़्यादा लोग ही दिन में 20 से ज़्यादा बार मुस्कुराते हैं। कम से कम ये सुनने के बाद तो मुस्कुरा दीजिए। और मुस्कुराने की एक और वजह भी है। कल Aaj Ka Akhbar चैनल पर तीन हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए। Thank you so much for your love and support. अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को पीएम किसान सम्मान निधि योजना की बारहवीं किस्त जारी की। इसके तहत आठ करोड़ से ज़्यादा किसानों के खातों में सोलह हज़ार करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए गए हैं। इस योजना के तहत किसानों के खाते में एक साल में दो दो हज़ार रुपए की तीन किस्त जारी की जाती हैं। पीएम मोदी ने कल नई दिल्ली के भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में पीएम किसान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन भी किया। इसमें एग्रीकल्चर स्टार्टअप कॉन्क्लेव और प्रदर्शनी लगाई गई। लगभग 300 स्टार्टअप्स ने प्रिसीजन फ़ार्मिंग से संबंधित अपने इनोवेशन का प्रदर्शन किया। पीएम किसान सम्मान सम्मेलन में प्रधानमंत्री ने भारतीय जन उर्वरक परियोजना एक राष्ट्र एक उर्वरक का शुभारंभ भी किया। इस योजना के तहत पीएम ने भारत यूरिया बैग लॉन्च किया, जो कंपनियों को सिंगल ब्रांड नाम भारत के तहत फर्टिलाइज़र की मार्केटिंग में मदद करेगा। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने फर्टिलाइज़र पर एक ई पत्रिका इंडियन एज का भी शुभारंभ किया। दोस्तों, Aaj Ka Akhbar को अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाने में कृपया मेरी मदद करें और इस पॉडकास्ट को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स व अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ज़रूर शेयर करें। साथ ही यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर टैप कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ़। शराब घोटाले में दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया से पूछताछ खत्म हो गई है। सीबीआई ने सोमवार को उनसे करीब नौ घंटे सवाल जवाब किए। पूछताछ खत्म होने के बाद सिसोदिया ने अपने आवास के बाहर मीडिया से बात की। उन्होंने दावा किया कि पूछताछ के दौरान उन पर आम आदमी पार्टी छोड़ने का दबाव बनाया गया और भाजपा में शामिल होने की सलाह दी गई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को देश का अगला चीफ जस्टिस यानी सीजेआई नियुक्त किया है। वे 9 नवंबर को देश के पचासवें चीफ जस्टिस के रूप में शपथ लेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए सोमवार शाम चार बजे देश में एक साथ वोटिंग खत्म हुई। पार्टी गठन के एक साल के इतिहास में ऐसा छठवीं बार और साल उन्नीस के बाद पहली बार प्रेसिडेंट चुनने के लिए वोट डाले गए। मुकाबला शशि थरूर और मल्लिकार्जुन खड़गे के बीच है। हालाँकि खड़गे का पलड़ा भारी है। जम्मू कश्मीर में बढ़ती टारगेट किलिंग पर पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला की प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने कहा कि कश्मीर में कत्लेआम तब तक नहीं रुकेगा जब तक भारत इस मुद्दे पर पाकिस्तान से बात नहीं करता। राजस्थान सरकार ट्रांसजेंडर्स को लिंग परिवर्तन सर्जरी यानी सेक्स रीअसाइनमेंट सर्जरी एसआरएस कराने के लिए ढाई लाख रुपए तक की मदद करेगी। इससे ट्रांसजेंडर महिला या पुरुष बन सकते हैं। यह सर्जरी ट्रांसजेंडर्स की इच्छा पर ही कराई जाएगी। राज्य में बीस हजार से अधिक ट्रांसजेंडर्स हैं। राजस्थान देश का पहला राज्य होगा जहां ट्रांसजेंडर्स की एसआरएस कराई जाएगी। विधानसभा चुनाव से पहले गुजरात सरकार ने गुजरातियों को एक बड़ी राहत दी है। सरकार ने सीएनजी और पीएनजी से 10 प्रतिशत वैट कम करने का बड़ा फैसला लिया है। सरकार के इस फैसले से 14 लाख सीएनजी वाहन चालकों को सीधा फायदा होगा। इसके साथ ही उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को दो सिलेंडर मुफ्त देने का ऐलान भी किया गया। हरियाणा के गुरुग्राम में शुक्रवार को फुटबॉल मैदान पर नमाज पढ़ने को लेकर नाइजीरियाई और भारतीय स्टूडेंट्स के बीच विवाद हो गया। घटना के बाद यहां की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी के 60 नाइजीरियाई स्टूडेंट्स ने कैंपस छोड़ दिया। बीएसएफ के जवानों ने रात करीब साढ़े आठ बजे अमृतसर के छना गांव के पास पाकिस्तान का एक ड्रोन मार गिराया। जवानों ने ड्रोन के साथ पैकेट बरामद किए जिसमें ढाई किलोग्राम हेरोइन थी। सीनियर आईएएस अधिकारी जितेंद्र नारायण को केंद्र सरकार ने सोमवार को सस्पेंड कर दिया। नारायण पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का मुख्य सचिव रहने के दौरान एक 21 वर्षीय युवती ने नौकरी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है। आंध्र प्रदेश के एलुरु जिले में शनिवार को 18 आवारा कुत्तों को जहर देकर मारने का मामला सामने आया। पकड़े जाने पर आरोपी ने दावा किया कि गांव के सरपंच ने उसे कुत्तों को मारने का आदेश दिया था। मुजफ्फरपुर के एक कॉलेज में रविवार को हिजाब को लेकर जमकर हंगामा हुआ। ब्लूटूथ डिवाइस पहने होने के शक पर प्रिंसिपल ने छात्राओं को हिजाब हटाकर कान दिखाने को कहा। इस पर लड़कियां भड़क गईं और परिजनों को बुला लिया। महाकाल मंदिर पर दो युवतियों द्वारा डांस करते हुए रील बनाने को लेकर एक बार फिर विवाद खड़ा हो गया है। मंदिर के पुजारी ने आपत्ति दर्ज कराई है। वहीं कलेक्टर ने जांच के बाद कार्रवाई की बात कही है। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी सीसीपी की बीसवीं कांग्रेस चल रही है। द हिंदू और एचटी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मीटिंग में हुई चर्चा से ज्यादा जिस बात ने सबका ध्यान खींचा वह था गलवान झड़प का वीडियो दिखाना। इस दौरान गलवान में लड़ने वाले कमांडर को भी बुलाया गया था। इसे जिनपिंग सरकार की उपलब्धि के तौर पर दिखाया गया। ओपेक देशों की क्रूड ऑयल प्रोडक्शन घटाने के फैसले से अमेरिका नाराज है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अगले महीने इंडोनेशिया में होने वाली जी ट्वेंटी समिट में जो बाइडेन और सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात नहीं होगी। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. दिवाली नजदीक आते ही रोशनी के इस त्योहार के लिए लाइटिंग का बाजार सज गया है। एक हजार करोड़ रुपए के इस बाजार पर कई साल से चाइनीज प्रोडक्ट्स का 100 प्रतिशत कब्जा था। हालाँकि गलवान संघर्ष के बाद चीन के प्रति उठा गुस्सा अब तक कायम है। ग्राहक मेड इन इंडिया झालर पसंद कर रहे हैं। यही कारण है कि बाजार में 30 से 40 प्रतिशत ऐसे झालर बिक रहे हैं जो इंडिया में बने हैं। खास बात यह है कि जहां चीनी झालर की कोई वारंटी नहीं होती, वहीं भारतीय झालर पर तीन से चार सीजन की वारंटी दी जा रही है। कल शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स चार सौ इक्यानवे अंक की तेजी के साथ अट्ठावन हजार चार सौ दस पर बंद हुआ। निफ्टी 126 अंक चढ़कर 17,311 पर क्लोज हुआ। वहीं सराफा बाजार में कल सोना चांदी में गिरावट देखने को मिली। 24 कैरेट सोना पचास हजार चार सौ तीस रुपए प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ। चांदी पचपन हजार छह सौ तैंतालीस रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई। कल रुपया डॉलर के मुकाबले 16 पैसे कमजोर हुआ। एक डॉलर बयासी रुपए पैंतीस पैसे का हो गया। कंज्यूमर ड्यूरेबल्स और इलेक्ट्रॉनिक्स के रिटेलर इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट की सोमवार को तिरपन प्रतिशत प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई। इसका इशू प्राइस उनसठ रुपए था। एनएसई पर स्टॉक नब्बे रुपए और बीएसई पर नवासी रुपए चालीस पैसे में लिस्ट हुआ। एसबीआई, कोटक महिंद्रा बैंक और फेडरल बैंक ने अपनी उधारी दरों में वृद्धि की है। इससे बैंक से व्यक्तिगत कर्ज, आवास और वाहन ऋण लेना महंगा हो जाएगा। नई दरें 15 अक्टूबर से लागू हो गई हैं। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले वार्म अप मैच में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को छह रन से हरा दिया। आखिरी ओवर में ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए 11 रन चाहिए थे, लेकिन मोहम्मद शमी ने तीन विकेट लेकर भारत को जीत दिला दी। उन्होंने एक रनआउट भी किया। ये भी दिलचस्प है कि उन्हें सिर्फ एक ओवर करने के लिए डगआउट से बुलाया गया था। कल विराट कोहली ने काफी अच्छी फील्डिंग की और दर्शकों को खुश कर दिया। मैच के दौरान मिचेल स्टार्क की एक गेंद सूर्य कुमार के सिर पर जा लगी। इससे उनके हेलमेट का किनारा टूट गया। 10 मिनट तक खेल रुका रहा, लेकिन सूर्या ठीक हो गए और उन्होंने भी कमाल की पारी खेली। इस मैच में टीम इंडिया ने 20 ओवर में 6 विकेट खोकर एक सौ छियासी रन बनाए। टीम इंडिया की ओर से सबसे ज्यादा केएल राहुल ने 35 बॉल में सत्तावन रन और सूर्य कुमार यादव ने 33 बॉल में इक्यावन रन की पारी खेली। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में लगातार दूसरे दिन बड़ा उलटफेर हुआ। दो बार की champion West Indies qualifying round का पहला मैच हार गई। उसे स्कॉटलैंड ने एक सौ रन का टारगेट दिया। वेस्टइंडीज की टीम 118 रन पर ही ऑल आउट हो गई। उसके साथ बैटर्स दहाई का आंकड़ा भी नहीं छू सके। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के चौथे मैच में जिम्बाब्वे ने आयरलैंड को हरा दिया। कल जिम्बाब्वे ने ग्रुप बी में 36 रनों से जीत हासिल की। Man of the match Zimbabwe के सिकंदर रजा ने तूफानी पारी खेलते हुए 48 गेंद पर बयासी रन बनाए। उन्होंने एक विकेट भी लिया। सोमवार को हुए पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड के वार्म अप मैच में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को छह विकेट से हरा दिया। पाकिस्तान ने इंग्लैंड को एक सौ इकसठ रन का टारगेट दिया, जिसे महज पंद्रह ओवर में इंग्लैंड ने हासिल कर लिया। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आज का अखबार आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अपनी एक प्यारी सी लाइक देकर सपोर्ट करना ना भूलें और इसे उन मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हों। तो चलिए अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। Bollywood एक्ट्रेस उर्वशी रौतेला ने ईरान में चल रहे हिजाब प्रोटेस्ट के समर्थन में अपने बाल कटवा लिए हैं। उन्होंने प्रोटेस्ट के दौरान लड़कियों की हत्या का विरोध भी किया है। सुपरस्टार शाहरुख खान के छोटे बेटे अबराम ने स्कूल के ताइक्वांडो मैच में जीत हासिल की है। कंपटीशन में अबराम को चीयर करने के लिए शाहरुख अपनी पूरी फैमिली के साथ पहुंचे थे। शाहरुख ने खुद अबराम को गोल्ड मेडल पहनाया। जया बच्चन एक बार फिर पेपराजी पर उनकी फोटो लेने पर भड़क गईं। इस पर उन्हें काफी ट्रोल किया जा रहा है। एक यूजर ने लिखा, यार इसे बच्चन साहब झेलते कैसे हैं, आज भी रेखा को याद करके रोते होंगे। शादी के महज चार महीने बाद ही सरोगेसी के जरिए माता-पिता बनने की वजह से नयनतारा और विघ्नेश मुश्किलों में फंस गए थे, लेकिन अब कपल ने खुलासा किया है कि वो छह साल पहले ही अपनी शादी रजिस्टर करा चुके थे। साउथ कोरिया के फेमस बैंड ग्रुप बीटीएस के सभी मेंबर्स अब जल्द ही अपने देश की आर्मी ज्वाइन करने वाले हैं। साउथ कोरिया के रूल्स के हिसाब से 18 से लेकर 28 तक के सभी युवाओं को आर्मी में दो साल की ट्रेनिंग लेना जरूरी होता है, यानी अब अगले दो सालों तक बीटीएस के मेंबर्स स्टेज पर परफॉर्म करते नहीं दिखेंगे। और अब आज की रोचक खबर। कानूनी सजा से बचने के लिए एक बाप बेटे ने ऐसी चाल चली कि सबके होश उड़ गए। भागलपुर में अपने बेटे को रेप की सजा से बचाने के लिए बाप ने जिंदा बेटे की चिता सजाई, बेटे को उस पर लिटाया और फोटो क्लिक कर थाने में सबमिट कर दी। ये सब कुछ इतनी सफाई से किया गया कि पुलिस, बीडीओ, पीड़िता परिवार और कोर्ट गुमराह हो गए, लेकिन कहीं से पीड़िता की मां को भनक लग गई कि बाप बेटे ने चाल चली है। उसने केस दोबारा खुलवाया और तब जाकर सच्चाई सामने आई। तो दोस्तों, ये हो गई आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताजा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था, किस राज्य में पहली बार एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी में होने जा रही है? उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश? सही जवाब है मध्य प्रदेश। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि फेमस बैंड बीटीएस किस देश का बैंड ग्रुप है? A South Korea, B North Korea या सी ताइवान? कृपया कमेंट के माध्यम से अपना उत्तर जरूर दें। आज का अखबार अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And once again I request you to please subscribe Aaj Ka Akhbar and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं Aaj Ka Akhbar. तब तक के लिए नमस्कार।